हम अब आगे बढ़ते हैं और ने-, और नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Doing Words. इसको हम बोलते हैं वर्ब। हिंदी में इसे हम क्रिया कहते हैं। वर्ब यानी ऐसी चीजें जो हमें किसी काम के बारे में बता रही हैं, किसी, अ, चीज के होने के बारे में बता रही हैं। Doing Words, इनको हम वर्ब कहते हैं। इसका एग्जाम्पल हम नीचे देखते हैं। Look at the pictures then read the sentences given below them. अगर हम इस ब-, बच्चे की फोटो देखें तो यहाँ क्या है, अशोक लाफ्स। अशोक एक नाउन है क्योंकि ये किसी बच्चे का नाम है। एंड लाफ्स, अशोक क्या कर रहा है, अशोक हंस रहा है। तो लाफ्स is verb, क्योंकि हमें यहाँ इस लाफ से पता चलता है कि अशोक क्या कर रहा है। और मैंने आपको अभी बताया था Doing Words, कि जिससे हमें ये पता चले कि कोई क्या कर रहा है, तो उनको हम वर्ब कहते हैं। नेक्स्ट, ये एक बच्ची है, Sita walks. Sita is a noun. Walks, वो क्या कर रही है, सीता चल रही है, तो walks is a verb. Third है रमन रन्स। रमन एक नाउन है, वो क्या कर रहा है, रमन रन कर रहा है, वो भाग रहा है, तो रन्स is a noun, तो वर्ब सॉरी। ठीक है, तो देखिए आप यहाँ हमें तीनों चीजों में पता लग रहा है कि कुछ काम हो रहा है। नेक्स्ट है the baby cries, बच्चा रो रहा है, तो cries, baby is a noun and cries is verb. तो क्या हो रहा है, बच्चा रो रहा है, क्राइज, इस वर्ड से हमें पता लग रहा है कि बच्चा क्या कर रहा है, रो रहा है। तो अगर आप इन सभी को देखेंगे तो लाफ यानी हंसना, कोई हंस रहा है, कोई चल रहा है, कोई भाग रहा है, कोई रो रहा है। तो इन्हीं, इन सब चीजों से हमें किसी काम के होने का पता चल रहा है। स-, या it means some work is going on. And verb हमें बताता है कि क्या हो रहा है। लाइक जिल स्किप्स, जिल रस्सी कूद रही है, तो जिल नाउन है, स्किप्स कूदना, रस्सी कूदना ये वर्ब है। टॉम स्लीप्स, टॉम सो रहा है, तो sleeps is verb. The sun shines, सूरज चमक रहा है, शाइन्स यानी चमकना, तो सन is a thing, ये नाउन है, shines is verb. Fire burns, fire एक नाउन है, किसी चीज का नाम है, और बर्न्स यानी जलना, तो फ-, आग जल रही है, तो जलना यानी वर्ब। बर्ड्स, fly, चिड़िया उड़ रही है। तो बर्ड्स किसी हम एनिमल या बर्ड बोल रहे हैं, ये नाउन है, और फ्लाई मतलब वो क्या कर रही है, वो उड़ रही है। द गर्ल डांस, गर्ल्स क्या कर रही हैं, डांस कर रही हैं, तो गर्ल्स नाउन हुआ और डांस वर्ब हुआ। फिश स्विम, फिश क्या कर रही हैं, स्विम कर रही हैं, तैर रही हैं, तो फिश नाउन और स्विम तैरना वर्ब। बोट्स सेल, बोट क्या कर रही हैं, जा रही हैं, सेल कर रही हैं, तो सेल वर्ब हुआ। तो अब अगर हम देखेंगे सभी वर्ड्स में हमें कुछ ना कुछ किसी काम का होना पाया जा रहा है, मिल रहा है। तो in sentence 1 the words laughs says something about Ashok action. तो अशोक के किसी एक्शन के बारे में हमें पता चल रहा है कि अशोक क्या कर रहा है, लाफ कर रहा है, हंस रहा है। In sentence 2 the word walk says something about Sita. तो सीता के बारे में कुछ कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है, सीता वॉक कर रही है, सीता कोई एक्शन कर रही है यानी चल रही है। थर्ड सेंटेंस में रमन रन्स, रमन क्या कर रहा है, रमन भाग रहा है। तो इससे हमें किस क्या पता चलता है कि रमन एक काम कर रहा है, भाग रहा है। तो इन सभी चीजों से हमें किसी काम का पता चल रहा है। आगे देखते हैं। In fourth sentences, fourth sentence था द बेबी क्राइज, तो हमें पता चल रहा है कि बच्चा रो रहा है। जिल स्किप कर रही है वो। In fifth sentence the word skip says something about Jill. In sixth sentence the word sleep says something about Tom, Tom सो रहा है। The word shines, burns, fly, dance, swim and sail also shows us action. तो किसी काम के बारे में ये सभी चीजें बता रही हैं। तो word which shows an action are called verbs. जिन शब्दों से हमें किसी काम का पता चलता है, काम के होने का पता चलता है, उनको हम वर्ब कहते हैं। All doing words are verb. हर काम के होने जिन जिन वर्ड से हमें काम का होना पता चलता है वो सब verbs कहला रहे हैं। लाइक लाफ हंसना, वॉक चलना, रन भागना, क्राइज रोना, स्किप रस्सी कूदना, स्लीप सोना, शाइन्स चमकना, बर्न्स जलना, फ्लाई उड़ना, डांस डांस करना, स्विम तैरना, sail boat sail, and all are verb. ये सभी क्रिया हैं, ये सब वर्ब हैं, इनसे हमें किसी काम का होना मिल रहा है। If the noun speak about one person और thing, then action words has N S at the end of the verb. Ashok laughs, Sita walks, Raman runs.
इसमें बताया गया है if noun speaks about one person, अगर नाउन एक पर्सन के बारे में बता रहा है और थिंग के बारे में बता रहा है, देन एक्शन वर्ड्स, तो क्रिया वाले वर्ड, काम वाले वर्ड्स हैज एन एस, सबके साथ एस लगा हुआ है। Laughs, walks, runs, cries, sky, sleep, इन सबके साथ एस लगा हुआ है at the end of the verb. Ashok laughs, Sita walks, Raman runs, तो इनके साथ सबके साथ एस लगा हुआ है। तो एक्शन वर्ड्स के साथ हम क्या लगाते हैं? हम मोस्टली एक्शन वर्ड्स के साथ मोस्टली एस लगा रहे हैं। If the noun speaks about more than one person, अगर एक से ज्यादा लोगों के बारे में बात हो रही है, एक पर्सन के बारे में बात हो रही थी या एक चीज के बारे में बात हो रही थी, तो हमने वर्ब के साथ एस लगाया था। जैसे अशोक एक पर्सन था, वो लाफ्स, हंस रहा है। सीता एक पर्सन है, वो वॉक्स, चल रही है। रमन एक पर्सन है, रन्स। लेकिन जब हम ज्यादा नाउन के बारे में बात कर रहे हैं, if the noun speaks about more than one person, एक से ज्यादा लोगों के बारे में बात हो रही है या ज्यादा चीजों के बारे में बात हो रही है, then the action word does not have an S, तब हम एस नहीं लगाते हैं at the end of the verb. Verb के पीछे तब एस नहीं लगता है जब हम एक से ज्यादा पर्सन या चीजों के बारे में बात कर रहे हैं। एग्जाम्पल देखें हम, बर्ड्स फ्लाई, यहां एक चिड़िया के बारे में बात नहीं हो रही है, यहां कई चिड़ियाओं के बारे में बात कर रही है, यानी कि एस, अ, बर्ड्स, तो बर्ड्स क्या है? More than one person, noun. जब हम मोर देन वन पर्सन या थिंग, अ, की बात करते हैं तो हम एस नहीं लगाते हैं वर्ब में। तो यहां आप देखेंगे फ्लाइज नहीं लिख रहे हैं हम, यहां लिख रहे हैं फ्लाई। तो क्या हुआ? बर्ड्स फ्लाई। यहां कई गर्ल्स की बात हो रही है तो गर्ल्स डांस, डांसेस नहीं आएगा, गर्ल्स डांस। बोट्स, क्योंकि बहुत सारी बोट्स के बारे में बात हो रही है, बोट्स सेल। तो ये सारे विदाउट एस आ रहे हैं क्योंकि यहां नाउन हमारी मल्टीपल पर्सन या थिंग्स हैं। तो जब भी मल्टीपल पर्सन या थिंग्स हो नाउन, तो हम वर्ब में एस नहीं लगाएंगे। वर्ब में एस कब लगेगा? जब वन पर्सन या वन थिंग की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट, अब ये हम यहां और देखते हैं, draw one line under the verbs and two line under pronoun noun in the following sentences. तो ये आप एक बार ट्राई करके देख सकते हैं इसमें। तो इसका फिर आपको मैं आंसर बता देता हूं, आप एक बार वीडियो को स्टॉप करके खुद इसको ट्राई करके देख सकते हैं और उसके बाद फिर हम इसका आंसर देखेंगे। तो आपको टाइम मैं देता हूं।
अब हम इसको वापस देखते हैं। फर्स्ट है द बॉयज फाइट। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे बॉयज, तो ये नाउन है और वो भी कई लड़के हैं, तो फाइट यहाँ विदाउट एस वर्ब है, तो this is verb and this is noun. यहाँ नेक्स्ट काउज ईट ग्रास, तो यहाँ काउज कई हैं, नाउन कई हैं, तो ये नाउन है, ईट वर्ब है। वी लर्न ग्रामर, वी यानी यहाँ पे वी प्रोनाउन की तरह यूज हो रहा है, ये हम आगे भी सीखेंगे। एंड लर्न सीखना, ये हमारा वर्ब है। Children play in the park, children कई बच्चों के बारे में बात हो रही है, प्ले खेलना, तो ये नाउन, ये हमारा verb. A clock tells the time, clock, clock है सिंगल नाउन, सिंगल चीज के बारे में बात हो रही है, टेल्स हुआ वर्ब, तो यहाँ क्लॉक नाउन है और टेल्स वर्ब है। The sun shines in the sky, sun यहाँ पे क्या है, सिंगल थिंग का चीज है, सिंगल नाउन, शाइन्स है verb. The earth moves round the sun, यहाँ अर्थ है नाउन, सिंगल नाउन, तो मूव्स हुआ वर्ब एस के साथ। Children speak English at home, यहाँ चिल्ड्रन मल्टीपल लोगों के बारे में बात हो रही है, कई बच्चों के बारे में बात हो रही है, तो ये है नाउन और स्पीक है verb. A porter carries a load, porter है एक पर्सन, एक सिंगल नाउन और कैरीज हुआ verb. A horse runs fast, horse हुआ सिंगल नाउन, रन्स हुआ verb. We drink tea out of a cup, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो क्या हुआ है, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं वी, वी की, हम, हम यानी मल्टीपल लोग हैं, तो यहाँ पे ये नाउन है और ड्रिंक हो गया verb, single without S. Birds build nest, birds यहाँ पे बहुत सारी चिड़ियों की बात हो रही है, तो ये नाउन और ये बिल्ड वर्ब। इस तरीके से आप यूज करते हो verbs को नाउन के साथ। जब सिंगल नाउन की बात कर रहे हैं हम, एक पर्सन या थिंग की, तो हम लगाते हैं, और जब लगाते हैं, और जब हम बहुत सारे लोगों की बात करते हैं या बहुत सारी चीजों की बात करते हैं तो वहां पे हम verbs के साथ एस नहीं लगाते हैं। इस, इस चीज से हमने ये नेक्स्ट, अब हम आगे नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। अब हम मल्टीपल, अ, चीजों के बारे में या मल्टीपल थिंग्स के बारे में बात करते हैं तो हम एस नहीं लगाते। तो यहाँ पे अगर अपन फर्स्ट से चालू करते हैं, we should always dash pure water. तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है, वी, मतलब कई लोगों की बात हो रही है, तो we should always dash pure water, तो डैश में अब यहाँ मल्टीपल लोगों की बात हो रही है तो सिंगल ड्रिंक आएगा, we should always drink pure water.
Next, children love to dash fresh bread. अब यहाँ चिल्ड्रन की बात हो रही है तो कई बच्चे हैं। Children love to eat fresh bread. Next, Tom dash a tree. तो यहाँ सिंगल पर्सन है टॉम, तो अब इसमें क्या आएगा, इसमें आना चाहिए एस वाला वर्ड, यानी क्लाइम्ब्स, चढ़ता है। Tom climbs a tree. Next है द बेल। अब ये सिंगल एक बेल की बात हो रही है, द बेल रिंग्स, बेल बजती है। दोज चिल्ड्रन, अब यहाँ मल्टीपल बच्चों की बात हो रही है, काफी सारे बच्चे हैं। दोज चिल्ड्रन डैश इंग्लिश, ये आ जाएगा speak English. Those children English speak English. Next stars, यहाँ मल्टीपल स्टार्स की बात हो रही है। स्टार्स डैश एट नाइट, तो क्या आएगा, स्टार्स ट्विंकल, इसमें एस नहीं आएगा क्योंकि यहाँ मल्टीपल चीज है। Stars twinkle at night. Kings, अब कई राजाओं की बात हो रही है, किंग्स डैश इन पैलेसेस, तो यहाँ पे अब क्या प्लेस, यहाँ क्या आएगा, किंग्स लिव इन प्लेसेस, इसमें भी अगेन एस नहीं आएगा। The sun dash in the east, अब सन एक होता है तो क्या आएगा, rises, the sun rises in the east. The earth, अब अर्थ भी एक है, the earth dash round the sun, तो the earth moves round the sun, S आएगा। द सन अगेन एक सिंगल है, the sun dash in the west, the sun sets in the west. तो यहाँ हमने जो अभी एक रूल पढ़ा था वो पूरा यहाँ अप्लाई हुआ है कि जब मल्टीपल थिंग्स या मल्टीपल पर्सन्स होंगे तो हम लोग single without S verb use करेंगे, और जब सिंगल थिंग या सिंगल पर्सन होंगे तो हम लोग विद एस वर्ब यूज करते हैं। Third, choose the right verb to go with each noun so as to make a meaningful sentence. One is done for you. Like अब देखिए अ नाइफ, सिंगल नाइफ है, कट्स, तो नाइफ कट्स। अब आया द ग्लास, सिंगल ग्लास है, तो ग्लास के लिए क्या आएगा, द ग्लास, हम इसमें कर सकते हैं फॉल्स, द ग्लास फॉल्स, ये इसके अंदर आएगा। द सन, सन क्या करता है और सिंगल है, द सन शाइन्स, इसके अंदर एस आएगा। The wind, the wind blows. The rain falls.
हॉर्सेस, हॉर्सेस क्या आएंगे? हॉर्सेस गैलप, ठीक है। एरोप्लेन्स, अब एरोप्लेन्स के साथ क्या आएगा? एरोप्लेन्स फ्लाई, शिप्स सेल। तो इस तरीके से यहां पे भी हमने वही चीज फॉलो करी। क्या? जब सिंगल चीज थी तो एस आ रहा है वर्ब में, और जब मल्टीपल चीज है लाइक हॉर्सेस तो आ रहा है गैलप विदाउट एस। तो ये मेन एक, अ, रूल है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए कि वर्ब किस तरीके से यूज की जाती है नाउन के साथ। इस तरीके से हम यहाँ पे हमने अब वर्ब देखा विद नाउन।